जवान फिलिम के उपर मुहम्मद रासिद अलमक्तूम की बेटी सेखा मायरा का स्तानदार रियक्तन सामने आ रहा है रासिद मक्तूम की बेटी जवान के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस मूवी के इमोशनल सिंस हमें रुला देती हैं और सहरुक खान ने जवान मूवी के अंदर जो पब्लिक मैसेज दिया है वो हर किसी को देखना चाहिए और इस मूवी को पूरी दुबई को भी देखना चाहिए नमस्कार मैं राम किसोर और आप देख रहे हैं टेक्निकल आरके पाल यूटूब चैनल दोस्तों यदि आप भी सारके के फैन हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और वीडियो को लाइक करके अपने अन्य दोस्तों को वाटसब फेस्बुक पर जरूर सेर करें दोस्तों डारेक्टर इटली कुमार ने जवान फिल्म के अंदर जो रंग डाले हैं उससे पूरी दुनिया रंग चुकी है डारेक्टर इटली कुमार ने जो एक्सन और इमोसनल सीन दोस्तों जो फिल्म में डाले हैं वो फिल्म जो है बहुत लोगों को पसंद आ रही यान जवान फिल्म ने पिछली 11 दिनों में 883 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यानि 21 सितंबर तक जो है जवान मूवी ने 883 करोड रुपे का कलेक्शन करके बॉक्स आफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ दी हैं और जवान फिल्म का क्रेज कहीं भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है और इस मूवी को सहरुख खान के फैन के द्वारा जम करके सपोर्ट किया जा रहा है सहरुख खान की बोलीबुट की जो फिल्म है यह सहरुख खान बोलीबुट के पहले ऐसे सुपरिश्टार बन चुके हैं जो कि एक साल में दो दो ऐसी फिल्में कर चुके हैं जिन अम्राठोर का हर कोई दिवाना बन चुका है दूसरी तरफ आज भी इस मूवी की एडवांस उसने रिकॉर्ड बना दिया है आज भी इस मूवी का बॉक्स आफिस कलेक्शन बहुत बड़ा आने वाला है और वही इस फिलिम ने कमाई के मामले में पठान को भी पीछे पचार आपको सहरुख खान की उस बात को बोला नहीं चाहिए जिसमें सहरुख खान कहते हैं जवान मेरे करियर की सबसे बड़ी मूवी है किसान लोन ना चुकाने की वजह से हो रही आत्मत्या वाला सीन हो या फिर आक्सीजन ना मिलने की वजह से बच्चे की होश्पिटल में होन इस तर उसमें डाले गए एक्सन तीन और इमोशनल अंत्रीन हमें रोने पर मजबूर कर देते हैं दोस्तों इस फिलिम में आपको क्या अच्छा लगा और इस वीडियो में जो जानकारी आपको बताई इसमें आपको कौन सी जानकारी अच्छे लगी कमेंट बाक्स में ज़ बताना और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना थाइंक्स वार वाचिंग जाहिए